नमस्कार, स्वागत है आपका Cnews Bharat में। मैं हूं आपके साथ ज्योति श्रीवास्तव। उत्तर प्रदेश में जेपीएनआईसी में जयप्रकाश नारायण जयंती मनाने का अखिलेश यादव का मंसूबा इस बार कामयाब नहीं हो पाया। योगी सरकार की घेराबंदी की वजह से पिछली बार की तरह वह गेट फांद कर भी जेपीएनआईसी कैंपस में नहीं पहुंच पाए। इस बार गेट पर न सिर्फ टीन शेड लगा दिया गया, बल्कि सेंटर के बाहर बैरिकेडिंग लगाकर भारी संख्या में पुलिस फोर्स भी तैनात कर दी गई। इस दौरान भारी संख्या में समाजवादियों ने सड़क पर इकट्ठा होकर जमकर प्रदर्शन किया। बाद में अखिलेश ने विक्रमादित्य मार्ग पर सड़क पर ही एक वाहन के ऊपर रखी जयप्रकाश नारायण की आवक्ष प्रतिमा पर माल्यार्पण किया। हालांकि पहली बार नहीं है जब जेपीएनआईसी में अखिलेश यादव के जयप्रकाश नारायण की जयंती मनाने को लेकर सपा और योगी सरकार में संघर्ष हुआ हो। पिछले साल भी अखिलेश यादव को जेपीएनआईसी कैंपस में जाने से रोका गया था। तब वह गेट फांद कर अंदर चले गए थे और वहां मौजूद जेपी की प्रतिमा पर माल्यार्पण किया था। हालांकि इस बीच एलडीए ने अखिलेश को रोके जाने को लेकर स्पष्टीकरण भी दिया है। उसने कहा है कि जेपी नारायण कन्वेंशन सेंटर परियोजना अभी निर्माणाधीन है और बरसात का मौसम होने के कारण अवांछित जीवों के मौजूद होने की आशंका है, इसलिए पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव की सुरक्षा की दृष्टि से सही नहीं था। एलडीए ने ये चिट्ठी 10 अक्टूबर को जारी की थी, लेकिन 11 अक्टूबर को फिर भी सपाइयों ने जेपी कन्वेंशन सेंटर में घुसने की कोशिश की। इस वजह से शुक्रवार को लखनऊ में काफी देर तक हाई वोल्टेज ड्रामा चलता रहा। लेकिन सवाल ये है कि आपातकाल का नाम लेकर लगातार congress पर हमलावर रहने वाली भाजपा अपने ऐसे फैसले से जेपी विरोधी का टैग क्यों लेना चाहती है? सवाल ये भी है कि अखिलेश को जेपीएनआईसी जाने से रोककर योगी सरकार को क्या फायदा मिलने वाला है। बता दें कि साल 1975 में इंदिरा गांधी सरकार की ओर से देश में लगाई गई इमरजेंसी के खिलाफ जयप्रकाश नारायण सबसे मुखर स्वर बनकर उभरे थे। उनके आंदोलन में तत्कालीन जनसंघ ने भी सहभागिता दी थी। इतना ही नहीं, इसी आंदोलन की उपज मुलायम सिंह यादव, लालू प्रसाद यादव और नीतीश कुमार जैसे नेता भी रहे। इसीलिए इधर अखिलेश यादव इस मौके को पूरी तरह से भुनाने में सफल दिख रहे हैं। उन्होंने जेपी के बहाने नीतीश कुमार को भी ललकार दिया और उनसे भाजपा से समर्थन वापस लेने की अपील कर दी। अखिलेश ने कहा, बहुत से समाजवादी लोग सरकार में हैं जो सरकार को चला रहे हैं। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जयप्रकाश नारायण आंदोलन से निकले हैं। ये नीतीश कुमार के लिए उस सरकार से समर्थन वापस लेने का मौका है जो समाजवादियों को जयप्रकाश नारायण की जयंती पर श्रद्धांजलि देने की अनुमति नहीं दे रही। इतना ही नहीं, जेपीएनआईसी में प्रवेश पर रोक के बाद वह सोशल मीडिया से लेकर नेशनल मीडिया तक हर जगह छाए रहे। सोशल मीडिया पर कई बार भाजपाइयों को भी योगी सरकार के इस अनावश्यक कदम पर झिझकते देखा गया है। कुल मिलाकर देखा जाए तो उत्तर प्रदेश में योगी सरकार की घेरेबंदी के कारण अखिलेश यादव इस बार जेपीएनआईसी में जेपी जयंती नहीं मना सके। पुलिस और बैरिकेडिंग के बीच सपा कार्यकर्ताओं ने सड़क पर प्रदर्शन किया। योगी सरकार पर जेपी विरोधी होने के आरोप लग रहे हैं। अब bjp इससे कैसे उबर पाती है, ये देखने वाली बात होगी। फिलहाल इस खास रिपोर्ट में बस इतना ही। देश दुनिया की बाकी खबरों को जानने के लिए आप देखते रहिए Cnews Bharat.